नमस्ते दोस्तों, Shyam Rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे केसर पिस्ता kulfi. ये बहुत ही दानेदार और रबड़ीदार बनकर तैयार होती है। इसे बनाना जितना आसान है, खाने में उतनी ही टेस्टी बनकर तैयार होती है। तो फ्रेंड्स, रेसिपी स्टार्ट करने से पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। केसर पिस्ता kulfi बनाने के लिए यहाँ मैंने एक लीटर फुल क्रीम दूध लिया है, बीस पच्चीस पिस्ता लिया है जिसे छोटे टुकड़ों में काट लिया है, दस बादाम लिए हैं जिसे मैंने चार पाँच घंटे पानी में भिगाकर छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है और इसके छिलके हटा लिए थे। आधा कप मैंने यहाँ मिल्क पाउडर लिया है, ये डेयरी वाइटनर वाला मिल्क पाउडर है, किसी भी तरह का यूज़ किया जा सकता है। चार टेबल स्पून चीनी ली है, एक टेबल स्पून गरम दूध में मैंने दस बारह केसर के धागे और एक पिंच येलो फूड कलर मिलाया है। फूड कलर मिलाना ऑप्शनल है। चार इलायची का पाउडर लिया है। सबसे पहले हम एक कढ़ाई लेंगे, उसमें दो चम्मच पानी डालेंगे और अब हम इसमें ये दूध डाल देंगे। पानी डालने से दूध तले पर चिपकता नहीं है। अब हम या तो लो फ्लेम करके इसे छोड़ देंगे और बीच-बीच में चलाते रहेंगे, या मीडियम टू हाई फ्लेम करके इसे कंटिन्यू चला लीजिए। हमें दूध को हाफ करना है क्वांटिटी में। कलछी को पूरा नीचे तले पर ले जाते हुए हमें इसे चला लेना है। तो फ्रेंड्स, हमारा दूध क्वांटिटी में आधा हो गया है और ये पहले से थिक हो चुका है। ये देखिए, आप देख सकते हैं। तो बस अब हम इसमें ये मिल्क पाउडर मिला देंगे, यानी कि दूध हमारा जब आधा हो जाएगा तब इसमें मिल्क पाउडर मिलाएंगे। मिल्क पाउडर मिलाते टाइम गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर दीजिए और इसे कंटिन्यू चलाते रहिए। तो हमने सारा मिल्क पाउडर ऐड कर दिया है। मिल्क पाउडर मिलाने के बाद लो फ्लेम पर हमें इसे 10 मिनट के लिए और पकाना है। तो हमें 10 मिनट हो चुका है और आप देख सकते हैं ये बिल्कुल रबड़ीदार बन चुकी है। तो अब हम इसमें बाकी के इंग्रेडिएंट्स मिला देते हैं। ये देखिए, इसका टेक्सचर बहुत ही बढ़िया लग रहा है। तो हम इसमें ये बादाम मिला देते हैं, केसर वाला दूध भी ऐड कर देंगे, इलायची पाउडर मिला देंगे और ये चीनी भी मिला देंगे। चीनी फ्रेंड्स आप टेस्ट कर लीजिए, यदि आपको कम मीठा लगता है तो चीनी और ऐड कर दीजिएगा। सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे। चीनी के मेल्ट होने तक हम इसे और पकाएंगे, यानी कि एक दो मिनट में चीनी मेल्ट हो जाएगी। और अब हम इसमें ये पिस्ता भी मिला देते हैं। तो मैं यहाँ थोड़ा सा पिस्ता गार्निशिंग के लिए रख लूँगी और बाकी ऐड कर दूँगी और सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे। अभी आप इसकी मिठास को चेक कर सकते हैं, कम लगे तो और मीठा ऐड कर सकते हैं।
मैंने इसे टेस्ट किया था तो मैं यहाँ एक चम्मच चीनी और मिला रही हूँ, क्योंकि ठंडी होने के बाद आइसक्रीम में थोड़ी सी मिठास कम हो जाती है। सभी चीज़ें अच्छे से मिल चुकी है। गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे और इसे हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो ये मिक्सचर पूरी तरह से ठंडा हो चुका है और पहले से गाढ़ा भी हो चुका है। ये देखिए इसका टेक्सचर। तो अब हम क्या करेंगे, इसे एक अलग बर्तन में निकाल लेंगे।
ताकि kulfi मोल्ड में जब हम इन्हें डालें तो मिक्सचर इधर उधर ना गिरे। मेरे पास इस तरह के kulfi मोल्ड हैं जिनमें मैं ये kulfi जमाने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स, इसमें मैंने पहले पिस्ता डाला, उसके बाद हम kulfi वाला मिक्सचर डाल देंगे। ऊपर से वापस पिस्ता से इसे गार्निशिंग कर देंगे और इसका लिड बंद कर देंगे। इसी तरह से हम सारे मोल्ड में kulfi डाल देंगे। फ्रेंड्स, यदि आपके पास इस तरह के मोल्ड नहीं हैं तो आप इसकी जगह डिस्पोजल ग्लास का भी यूज़ कर सकते हो। उसमें तो बहुत ही बढ़िया kulfi बनकर तैयार होती है। ये देखिए, और अब हम इस पर पिस्ता लगा देते हैं और एल्यूमिनियम पेपर से, फॉयल पेपर से इसे इस तरह से ढक देंगे और ये रबर लगा देंगे। और अब हम चाकू से इसमें होल करके आइसक्रीम स्टिक लगा देंगे। फ्रेंड्स, kulfi बनाने के लिए जो हमने मिल्क पाउडर यूज़ किया था वो डेयरी वाइटनर है, उसमें थोड़ी मिठास होती है, उसके अकॉर्डिंग हमने चीनी का यूज़ किया था। तो आप जो भी मिल्क पाउडर यूज़ करें तो उसकी मिठास के अकॉर्डिंग आपको शुगर का यूज़ करना है। बाकी मिक्सचर मैंने ये छोटी सी मटकी में डाल दिया है और पिस्ता से इसे गार्निशिंग कर देंगे। अब हम kulfi को 9-10 घंटे के लिए फ्रीज़र में सेट होने के लिए रखेंगे। 10 घंटे हो गए हैं और हमारी kulfi अच्छे से सेट हो चुकी है। ये देखिए, बहुत ही बढ़िया kulfi लग रही है, लग रही है ना बिल्कुल मार्केट स्टाइल। तो चलिए फ्रेंड्स, हम इन्हें डीमोल्ड कर लेते हैं। ये देखिए, हमें किसी मोल्ड को ख़रीदने की ज़रूरत ही नहीं है। डिस्पोजल ग्लास में बहुत बढ़िया से आइसक्रीम बनकर तैयार होती है और हाथों से रब करके हम इसे आसानी से डीमोल्ड कर सकते हैं। ये देखिए, और इसी तरह हम एल्यूमिनियम वाले मोल्ड में से भी हाथों से रब करके इसे आसानी से निकाल सकते हैं। तो पहले मैं चाकू से होल बना के इसमें आइसक्रीम स्टिक लगा दूंगी और इसे हम हाथों से रब करके बाहर निकाल लेंगे। ये देखिए, बिल्कुल मार्केट स्टाइल kesar pista kulfi तैयार है। पिस्ता से गार्निशिंग कर देंगे। तो फ्रेंड्स, यदि आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन प्रेस कर दीजिएगा और साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।